हेलो दोस्तों, Stock Market Leader में आपका स्वागत है। चैनल को अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए, आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा। दोस्तों ऐसे Mutual Fund के बारे में जो आप अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकते हो। अगर आपकी छोटी अवधि के गोल है, मीडियम अवधि और लंबी अवधि के गोल है, तो आपको कैसे फंड चुनने चाहिए और आपको कैसे फंड शॉर्ट टर्म में, लॉन्ग टर्म में और मीडियम टर्म में अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। अगर आपको कोई भी गोल हो, आपको कुछ इमरजेंसी फंड जमा करना है तो छोटी अमाउंट लगा के छोटा पैसा बना सकते हो आप, और वो आप सेव करके रख सकते हो कहीं पे भी, अपने सेविंग अकाउंट में, आरडी कर दो, फिक्स कर दो, ऐसे कर सकते हो आप। तो और अगर आपको कहीं जाना है, घूमने जाना है, विदेश यात्रा करनी है, तो उसके लिए बहुत सारा पैसा लगता है, तो उसके लिए भी आप फंड जुटा सकते हो दोस्तों। तो Mutual Fund से आप अपने छोटे बड़े सभी सपने पूरे कर सकते हो दोस्तों। आपको घूमने भी जाना है, घर भी खरीदना है, फिर बच्चों की पढ़ाई है, ये बहुत सारे रहते हैं दोस्तों हमारे साथ खर्चे। तो खर्चों को मैनेज कैसे करना है, कौन से Mutual Fund आपको SIP के थ्रू अच्छी अमाउंट बना के दे सकते हैं और जब आपका टाइम आएगा तब आपको अमाउंट मिल सकती है। तो ऐसे पूरी प्लानिंग के साथ आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए दोस्तों, तभी जाके आपको अच्छी अमाउंट मिलेगी और उस टाइम पे आपको पूरा आपका खर्चा हो जाएगा, आपका घर हो जाएगा, आपकी ट्रिप हो जाएगी, आपके बच्चों की पढ़ाई हो जाएगी। ऐसे आप पहले से प्लानिंग करना पड़ेगा दोस्तों। डायरेक्टली अभी एक दो साल बच्चे और बच्चा इंजीनियरिंग पढ़ने जा रहा है तो तब कहाँ से पैसा लाओगे, तो एकदम से नहीं होता है, आपको पहले से प्लानिंग करके रखना पड़ता है दोस्तों। Mutual Fund में निवेश करना एक अच्छी बात है और वो भी आपको स्ट्रेटेजी के साथ इन्वेस्टमेंट करना है दोस्तों। आपको घूमने जाना है दो तीन साल बाद तो आप वैसा फंड चूज कीजिए। आपको घर लेना है चार पाँच साल बाद तो आपको कितनी अमाउंट लगानी पड़ेगी वो, वो भी आपको सोचना पड़ेगा। फिर आपको बच्चे की पढ़ाई है, बच्चा आप कब आएगा पढ़ने के लिए, उसको जब बड़ा खर्चा लगेगा तो आपको कितने अभी साल बचे उसके हिसाब से आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए दोस्तों। तो अभी देखिए किस तरह के होते हैं फंड और अपने गोल, छोटी अवधि के गोल छः महीने से तीन साल तक अगर आपके गोल है तो आप Debt Fund में इन्वेस्ट कीजिए। Debt Fund में ऐसा होता है दोस्तों, वहाँ पे फिक्स रिटर्न मिलते हैं, ऐसा नहीं है कि ज़्यादा वोलाटाइल रहता है। Equity में जाओगे आप तो ज़्यादा वोलाटाइल रहता है मार्केट और लंबी अवधि में ही पैसा मिलता है equity मार्केट में। SIP अगर equity मार्केट में कर रहे हो आप तो आपको मिनिमम पाँच साल तो होल्ड करना ही पड़ेगा। अभी Debt Fund में आपको फिक्स रिटर्न मिलते हैं, तो बॉन्ड, Debt Fund ऐसे फिक्स रिटर्न देने वाले रहते हैं दोस्तों। और आप देख सकते हो अगर आपका मीडियम अवधि, मध्यम अवधि तीन साल, तीन साल से पाँच साल तक पकड़ोगे तो हाइब्रिड फंड में जाना चाहिए। हाइब्रिड मीन्स दोनों रहता है दोस्तों, Equity प्लस Debt Fund. और अभी लंबी अवधि पाँच साल से पंद्रह साल जा रहे हो तो Equity में ज़्यादा पैसा बनता है दोस्तों। Debt Fund और हाइब्रिड फंड की जगह Equity में ज़्यादा पैसा बनता है, तो वो लंबी अवधि के लिए चाहिए दोस्तों, ऐसे शॉर्ट टर्म में कुछ नहीं होता है। तो छोटी अवधि के लक्ष्य कैसे आपके, आपातकालीन जरूरत, वेकेशन जाना है, कुछ लोन चुकाना है आपको, छोटी अवधि में Debt Fund में निवेश करें, short term ultra short duration fund में निवेश करें, लिक्विड फंड में पैसा निवेश कर सकते हैं। तो ऐसे फंड आपको अच्छे रिटर्न देते हैं दोस्तों। जैसे लिक्विड फंड पकड़ा इन्होंने, short term ultra short duration fund, तो ऐसे भी फंड मार्केट में अवेलेबल है। तो इसके बारे में और डिटेल में जानकारी लीजिए आप और फिर बाद में इन्वेस्ट करने की सोचिए। डायरेक्टली वो किसी का भी वीडियो देख के आप छः महीना दो साल के लिए पैसा मत लगाइए। आपको अगर लंबी अवधि के लिए इन्वेस्ट करना है तो ही आप equity मार्केट में आइए, अदरवाइज अगर आपको छोटी अवधि में ही पैसा चाहिए तो आप Debt Fund, हाइब्रिड फंड ऐसे फंड के साथ जा सकते हो।
और मीडियम अवधि के लिए तीन से पाँच साल तक आप निवेश करना चाहते हो तो वो आप आ सकते हो equity मार्केट में भी। अभी आपको होम रिनोवेशन करना है, फॉरेन की ट्रिप करनी है, कुछ गाड़ी खरीदनी है, तो ऐसे के लिए आप हाइब्रिड फंड चूज कर सकते हो। हाइब्रिड mutual fund में दोस्तों Debt फंड भी रहता है और equity मार्केट के शेयर्स भी रहते हैं। हाइब्रिड फंड equity और Debt दोनों शामिल रहते हैं, आप देख सकते हो। Conservative hybrid fund, B A F, balance advantage fund, तो ऐसे भी रहते हैं दोस्तों। बैलेंस एडवांटेज फंड और हाइब्रिड फंड ये दोनों चेक कर सकते हो आप मीडियम अवधि के लिए। और लॉन्ग टर्म के लिए दोस्तों आप प्योरली equity मार्केट में, वो भी स्मॉल कैप मिड कैप में जाना चाहिए, क्योंकि स्मॉल कैप और मिड कैप में ज़्यादा चांसेस रहते हैं ग्रोथ के। और लार्ज कैप में कैसा रहता है दोस्तों, स्टडीली उनकी ग्रोथ होती रहती है, आपको ईयरली पाँच दस परसेंट के रिटर्न मिलते रहेंगे। वो कुछ कंपनियां डूबने वाली भी नहीं और ज़्यादा ग्रोथ भी नहीं दिखा सकते, क्योंकि ऑलरेडी बहुत बड़ी कंपनियाँ रहती है। तो छोटी कंपनियों को ज़्यादा चांस रहता है दोस्तों आगे बढ़ने के लिए। अभी पाँच करोड़ का बिजनेस कर रहे हैं तो अगले साल डायरेक्ट दस करोड़ का हो सकता है, बीस करोड़ का भी हो सकता है। तो स्मॉल कैप कंपनियां ग्रो करने की ज़्यादा कोशिश करती है और डूब भी जाती है स्मॉल कैप कंपनियां, मगर वैसे मैनेज किया हुआ रहता है दोस्तों mutual fund का पोर्टफोलियो। डूब भी गया तो उनको दूसरे शेयर्स वैसे रहते जो सहारा दे सकते हैं। तो मिड कैप और स्मॉल कैप में आपको जाना चाहिए लंबी अवधि के लिए। तो लंबी अवधि में स्मॉल कैप मिड कैप आपको अच्छे रिटर्न बना के दे सकते हैं। तो लंबी अवधि के आपके टारगेट क्या हो सकते हैं, आप देख सकते हो, बच्चों की पढ़ाई, बच्चों की शादी, रिटायरमेंट, तो अलग-अलग रहते हैं दोस्तों, जिसका उसका अलग-अलग प्लान रहता है। रिटायरमेंट में भी कोई घर बनाता है तो ऐसे भी रहता है दोस्तों। तो जिसका उसका अलग टारगेट रहता है उसी टारगेट के हिसाब से आपको फंड भी चूज करने आने चाहिए दोस्तों। अदरवाइज आप शॉर्ट टर्म के लिए equity लोगे, लॉन्ग टर्म के लिए हाइब्रिड फंड लोगे, तो ऐसे नहीं चलेगा दोस्तों। आपको थोड़ा सा स्टडी करना चाहिए कौन सा फंड किस अवधि के लिए अच्छा है, किस फंड में जाना चाहिए। मैंने बहुत बार वीडियो बनाई है दोस्तों पीछे भी फंड्स के बारे में, तो ये वीडियो एक स्पेशल वीडियो है दोस्तों कि आपको फंड भी कैसे चुनना है दोस्तों, ये भी बहुत ज़रूरी और इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों। क्योंकि अगर आप रिटायरमेंट के लिए जा रहे हो और आप लार्ज कैप में इन्वेस्ट कर रहे हो फिर भी ठीक भी है, लार्ज कैप में एक स्टडी ग्रोथ मिलेगी, उतना पैसा नहीं बनेगा मगर बनेगा पैसा और सेफ रिटर्न मिलेंगे आपको। रिस्क बहुत ही कम रहती है लार्ज कैप में, तो आपके सेफ रिटर्न बन जाएगी। मगर आप शॉर्ट टर्म के लिए जा रहे हो और आप equity मार्केट में वो भी स्मॉल कैप वगैरह में जा रहे हो तो वो गलत बात है दोस्तों। आपको Debt फंड चुनने चाहिए क्योंकि वो फिक्स रिटर्न देते हैं, तो ऐसे में जाना चाहिए आपको। किस कितने टाइम के लिए आप इन्वेस्ट कर रहे हो और कितना टाइम आप इन्वेस्ट कर सकते हो उसके हिसाब से आपको फंड चुनने हैं दोस्तों, तभी आपके टारगेट पूरे हो सकते हैं। और लंबी अवधि का अगर आपका लक्ष्य है equity में निवेश कीजिए और पैसा बनाइए दोस्तों। लार्ज कैप, सेक्टोरल फंड कुछ निवेश कर सकते हो ऐसे भी। और आप देख सकते हो गोल ओरिएंटेड फंड, तो आपके गोल ओरिएंटेड वही बता रहा हूँ मैं दोस्तों, आपके टारगेट जो भी है उसी के हिसाब से आपको फंड चूज करने हैं दोस्तों। सोल्यूशन ओरिएंटेड फंड, दो तरह के फंड होते हैं दोस्तों, बच्चों के भविष्य की प्लानिंग और रिटायरमेंट की प्लानिंग करना है आपको तो आप देख सकते हो टैक्स में छूट का फायदा चाहिए तो आपको ई एल एस एस फंड में चुनना चाहिए। ई एल एस एस में आपको टैक्स बेनिफिट भी मिलता है दोस्तों, मगर उसमें एक फंड है दोस्तों आपका लॉक इन रहता है, तीन साल पाँच साल के लिए लॉक इन पीरियड रहता है दोस्तों। तो चिल्ड्रन फंड, रिटायरमेंट फंड दोनों में पाँच साल का लॉक इन है, आप देख सकते हो। तो तीन साल का भी है दोस्तों, ई एल एस एस में जाओगे तो आपको तीन साल का लॉकिंग पीरियड है। बच्चों के लिए अगर रकम चाहिए, मैच्योरिटी के टाइम आपको अच्छी रकम चाहिए तो पाँच साल लॉकिंग कर दीजिए दोस्तों, कोई बुरी बात नहीं, आपको फंड अच्छे से रिटर्न दे देंगे। मगर ये सोच समझ के इन्वेस्ट करना दोस्तों, आपको वो पैसा पाँच साल तक नहीं मिलने वाला है, नहीं तो आपके ही पैसे पे आपको लोन लेना पड़ सकता है दोस्तों। तो थोड़ा सा सोच समझ के आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। तो ऐसे इन्वेस्टमेंट करके आप एक अपना भविष्य सेव कर सकते हो दोस्तों, आपका फ्यूचर आप सेव कर सकते हो। एक बच्चों की पढ़ाई के लिए SIP कर दो, एक हमारे अपने टूर के लिए SIP कर दो, एक अपने घर के लिए SIP कर दीजिए। तो ऐसे करके आप अपने टारगेट पूरे कर सकते हो दोस्तों। आपकी सैलरी कितनी है और आप कितना इन्वेस्ट कर सकते हो उसके हिसाब से आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी दोस्तों, तभी जाके आप अच्छी वेल्थ क्रिएट कर पाओगे दोस्तों। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।